BMC के अभियंता पर हमला करने के मामले में शिव सेना UBT के चार कारेकरता गरिफतार मुंबई पुलिस ने ब्रन्ण मुंबई महानगरपालिका BMC के अभियंता पर हमला करने के मामले में शिव सेना उधव बाला सहाब ठाकरे के चार कारेकरता को गरिफतार किया है एक अधिकारी ने ये जानकारी दी है वकोला थाने की एक अधिकारी ने बताया कि आरोपी, संतोष कदम, सदाप परब, उदैदलवी और हाजी अलीम खान को मंगलवार को एक इस्थानी अधालत में पेश किया गया, जहां से उन्हें नियाई खिरासत में भेज दिया गया है प्राथमिकी मंगलवार कुरजाच की गई जिसमें राज के पूरुमंत्री अनिल परप को भी आरोपी की रूप में नामित किया गया था लेकिन उन्हें गरफतार नहीं किया गया है परप और अन शिवसेना UBT कारेकरताओं ने उपनगरी ये बांदरा में शिवसेना UBT की एक शाखा को पिछले सपतहा गिराए जाने के विरोध में सोमवार दोपहर BMC के एच इस्ट वार्ड कारेले तक मार्श निकाला था प्रादमिकी के अनुसार प्रदेशन के दौरान आरोपियों ने कतित तौर पर BMC इंजीनियर अजयर पार्टिल 42 वर्शिय के साथ मार पीट की और उन्हें गमभीर परिणाम भुगतने की धमकी भी दी थी पुलिस ने बताया कि आरोपियों के खिलाफ भार्दी दंडशाहिता की धारा 353 लोग सेवा को करतवे के निर्वहन से रोकने के लिए हमला करना या आप राधिक बलका इस्तिमाल करना और 5062 आप राधिक धमकी देना के तहत मामला दर्ज क्या गया है